हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं हवा सिंह चहल, संपादक Aap Ka Sandesh. दोस्तों, जैसा कि निर्भया वाला कांड सुर्खियों में आया था, उससे भी ज़्यादा ये एक और बहुत ही जघन्य अपराध जो दुष्कर्मियों ने किया, वो एक वेटनरी डॉक्टर के साथ किया गया था हैदराबाद के अंदर। और कल जो हैदराबाद के चार दुष्कर्मी थे, उनका पुलिस इनकाउंटर हो गया। इसमें मिलीजुली प्रतिक्रिया आ रही है। एक तरफ जहां जनता काफ़ी खुश नजर आ रही है, वहीं दूसरी तरफ कुछ लोग मानवाधिकार का या कानून का नाम लेकर ये दुहाई दे रहे हैं कि ये जांच होनी चाहिए और इस किस्म की बातें आ रही हैं कि कानून क्या करेगा फिर जब पुलिस ही सारा कुछ करेगी। दोस्तों, ऐसा है, जब जहां लोकतंत्र के अंदर जनता का जो विचार है, जो जनता की मांग है, जो जनता की इच्छा है, क्योंकि जनता द्वारा बनाई गई सरकार अगर उसके अनुरूप नहीं चलती है तो फिर वो प्रजातंत्र ज़्यादा दिन तक टिक नहीं पाता। तो ये जो इनकाउंटर हुआ है, इसके सिवाय मुझे लगता है पुलिस के पास कोई चारा नहीं था, क्योंकि जो चार दुष्कर्मी थे और उनको पुलिस अपनी कस्टडी में लेकर मौका वारदात पर जा रही थी, वहाँ पर उनने ये सोच लिया था कि मौत के सिवाय उनके पास कुछ भी बचने वाला नहीं है। तो दोस्तों, इसी कारण से उन्होंने पुलिस से हथियार भी छीनने की कोशिश करी, मरने मरने पर भी उतारू हुए। तो मैं उन लोगों से पूछना चाहता हूं जो ये कहते हैं कि पुलिस ने गलत किया। दोस्तों, अगर वो दो चार जवानों को शहीद कर देते और फिर उनके परिवार को पाँच पाँच दस दस पचास लाख या एक करोड़ रुपया देकर शहीद का दर्जा देकर वो कर देते, तो क्या उससे न्याय मिल जाता? लोगों की जो जनभावना है वो इसी हक में थी, क्योंकि उनको तुरंत न्याय मिलना चाहिए। और जैसा कि पीड़ित जो बेटी थी उसके पिता ने भी कहा है कि अपनी बेटी की आत्मा को शांति मिली होगी, और यही सच्ची श्रद्धांजलि उन्होंने इसको बताया है। और इसमें जब कानून की इतनी लंबी प्रक्रिया है, उसमें पहले से ये देखो, आज निर्भया कांड को कितने साल हो गए, अब तक वो दरिंदे फांसी पर नहीं लटक पाए। हालांकि पूरी न्याय प्रक्रिया के बाद भी उनको पूरी तरह से फांसी की सज़ा सुनाई जा चुकी है। लोअर कोर्ट से लेकर सुप्रीम कोर्ट तक फांसी की सज़ा दे चुके, लेकिन आज भी वो फांसी नहीं टूट पाए। तो इतनी लंबी प्रक्रिया कानून की है, इससे लगता है कहीं ना कहीं आम जनमानस के अंदर ये भय खत्म हो चुका है कि भाई कानून सजा देगा, ऐसा बहुत ही मुश्किल नज़र आ रहा है, क्योंकि अधिकांश मामलों में इस तरह के केसों में बहुत लंबा समय गुजर जाता है। और फांसी वाला जहाँ तक बात है, आठ आठ हत्याएँ करने वाले भी आज तक अभी सलाखों के पीछे हैं, लेकिन फांसी नहीं तोड़ पाए। तो इसी कारण से लोगों में ये खुशी है कि तुरंत इसका असर हुआ। हालाँकि पुलिस ने ये मजबूरी में किया होगा, क्योंकि जब हथियार छीन कर वो खुद ही मुकाबले में उतर आए थे तो इसके सिवाय पुलिस के पास चारा भी कोई नहीं था। और मैं समझता हूँ कि पुलिस ने जो कुछ किया, शायद सोच समझ कर उस टाइम यही उनका अंतिम निर्णय हुआ होगा। और इसके बारे में ज़्यादा राजनीतिक दलों को भी ये सोच लेना चाहिए कि जो भी कानून की अनुपालना इन चक्करों में पड़ेगा, वो ये चाहता है कि भाई न्यायिक प्रक्रिया इतनी लंबी हो, तो वो कानून क्यों नहीं बना देते कि इसकी समय सीमा तय होनी चाहिए, साल में, छः महीना में, नौ महीना में ऐसा कानून बनाना चाहिए कि इतने रेयर ऑफ रेयरेस्ट केस में भी अगर जो आदमी बच कर निकल जाते हैं तो फिर कानून से लोगों का विश्वास उठना शुरू हो जाता है। तो मैं समझता हूँ कि आजकल अखबारों की सुर्खियाँ ये बनती हैं, फलां जगह दुष्कर्म, फलां जगह दुष्कर्म, हर जगह बलात्कार पीड़ित, कहीं तेजाब फेंकी जाती है, कहीं लड़कियों को मार दिया जाता है, कहीं दुष्कर्म के बाद हत्या की जाती है। तो इस किस्म के जब ये वारदातें हो रही हैं तो लोगों का ये सोचना कि ये सही हुआ, वो मैं समझता हूँ कि ये ठीक ही लोगों की सोच है। हम मानते हैं कानून का सम्मान करते हैं, माननीय अदालतों का भी सम्मान करते हैं, लेकिन कानून की पेचीदगियाँ इतनी लंबी हैं कि जज साहब भी समय रहते फैसला देना चाहते हैं, लेकिन इतनी लंबी प्रक्रिया में उलझ कर रह जाते हैं कि वर्षों लग जाते हैं एक मुकदमा सुनाने में, उसको फैसला करने में। और फिर यदा कदा अगर सुप्रीम कोर्ट तक भी अगर वो दे देते, फिर राष्ट्रपति के पास फाइल चली जाती है, तो वो भी फिर लंबे समय तक वहीं अटकी पड़ी रहती है। तो इन सब बातों को देखते हुए आज जो लोगों में खुशी है, खासकर हैदराबाद की जनता जिस तरह से आज एक उत्सव के रूप में मना रही है और उन पुलिस अधिकारियों और कर्मचारियों को जो शाबाशी दे रही है, उससे लगता है कि लोगों में इस बात का अब भय, खौफ और पैदा होगा कि इस किस्म के अगर वो कोई भी कारनामे करेगा तो उसके साथ यही होने वाला है। और इन सब बातों के साथ जो ही कोई खास बात आएगी हम आपको अवगत कराएंगे और इस बारे में जो भी आपकी राय हो वो हम जानना चाहेंगे। Aap Ka Sandesh चैनल को सब्सक्राइब करें और हमें कमेंट में डालें कि ये सही हुआ या गलत। इस किस्म की बातें जो उभर कर आ रही हैं, कोई विरोध कर रहा है, कोई समर्थन कर रहा है, तो ये पुलिस ने जो किया वो सही है या गलत, इसके बारे में आप हमें भी कुछ बताने की कोशिश करें। धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद।